Hello everyone, welcome back on my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम समझेंगे इमरजेंसी के पावर्स को। एज वी ऑल नो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत ढेर सारे प्रोविजंस को बहुत ढेर सारे कंट्रीज से लिया गया है। सेम उसी तरह से ही इमरजेंसी के कॉन्सेप्ट को हमने जर्मनी से अडॉप्ट किया है। इंडिया में क्वाजी फेडरलिज्म है, जिसका मतलब होता है कि सेंटर और स्टेट दोनों मिलके काम करेंगी। लेकिन जब इमरजेंसी इम्पोज होता है तब सेंटर ज़्यादा पावरफुल हो जाता है as compare to state. Emergency लगता है पार्लियामेंट के अप्रूवल से, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि कितने टाइप्स की इमरजेंसीज होती हैं। बेसिकली तीन टाइप की इमरजेंसी होती है, national emergency, state emergency and the last is the financial emergency. आज के इस वीडियो में हम सबको समझेंगे। नेशनल इमरजेंसी आर्टिकल 352 के द्वारा लगती है। ये लगाया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, जिनके ग्राउंड्स होते हैं कि हमारी कंट्री में अगर वॉर या एक्सटर्नल एग्रेशन या आर्म्ड रिबेलियन, इन सब के ग्राउंड्स पे नेशनल इमरजेंसी इम्पोज होता है। अभी तक तीन बार नेशनल इमरजेंसी लग चुकी है, 1962 में, 1971 में and the last is in 1975। The second is state emergency. State emergency article 356 के द्वारा लगती है, जो अगेन प्रेसिडेंट लगाते हैं। जब एक स्टेट, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे लिखा गया है कि इस, कि एक स्टेट किन किन रूल्स के द्वारा कैसे कैसे चलेगा, अगर अगर उन बेसिस पे नहीं चलता है, अगर कोई फेलियर आता है, तब उस सिचुएशन में स्टेट, एक स्टेट में इमरजेंसी लगती है। और इसी को ही हम बहुत पॉपुलर टर्म में प्रेसिडेंट रूल जान रूल जानते हैं। जैसे बहुत लोग कहते हैं कि अरे प्रेसिडेंट रूल लग गया था, हमने पापा लोगों से सुना होगा सबने। तो जो स्टेट इमरजेंसी है वो लगती है due to the failure of constitutional mechanism machinery in the state. The last is the financial emergency. ये लगता है आर्टिकल 360 के द्वारा। इसमें जब प्रेसिडेंट को ऐसा लगता है कि कोई कोई फाइनेंशियल स्टेबिलिटी और क्रेडिबिलिटी, क्रेडिट ऑफ इंडिया कोई थ्रेटेंड है फाइनेंशियल टर्म्स में, तो उस सिचुएशन में फाइनेंशियल इमरजेंसी लगती है। अभी तक फाइनेंशियल इमरजेंसी तो नहीं लगी है। Thank you everyone for watching. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।